Tata Technology का IPO अब यहाँ पर लिस्ट होने वाला है आप सबको पता होगा यहाँ पर urgency में लिस्ट किया जा रहा है अब आपको क्या करना है देखिए आपका IPO लगा है या फिर IPO आपका नहीं लगा है सारी चीज़े आप यहाँ पर भूल जाए क्योंकि मैं आपको यहाँ पर ट्रिक बताने वाला हूं after listing जैसे ही सुबा 10 बच कर 15 मिनिट में या 10 बजे जैसे ही यही लिस्ट हो जाएगा आपको क्या ट्रिक यूज करना है आज के वीडियो में बताने वाला हूं जिससे आप और आपका परिवार शेयर बजार से धेर सारे पैसे हाँ पर बना पाए तो वीड आपको यहाँ पर इस IPO के बारे में अपडेट लगातार दे रहा था कल के वीडियो में भी मैंने बताया था कि after listing इसे खरीद लीजे जिसने भी after listing इसे खरीदा 50 रुपे में वहां से भी share अगर आप देखोगे तो 60 रुपे हो गया यहने की 20% वहां से भी उसे मुनाफ़ा ह हुआ और जिसने हमारा वीडियो देकर IPO लगाया था उसके पैसे तो यहाँ पर एकी दिन में यहाँ पर डबल हो गया तो जिसने भी IPO लगाया जिसका भी IPO लगा जिसने भी पैसे बनाया सब को यहाँ पर दिल से धन्यवाद और जिसने यहाँ पर नहीं बनाया IR EDA गलती हो तो आप इस वीडियो को देखे टाटा टेक का IPO ये मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ और दिल से ठेंक्यू कल के वीडियो में आपने 10,000 लाइक दिया धमाका मचा दिया उसके लिए बहुत बहुत ठेंक्यू और जम के सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइ है चाहे वो RVNL हो चाहे वो IRCTC हो चाहे वो IRFC हो चाहे वो IR Radio सबसे पैसे बनाया लेकिन आज बात करते हैं कि टाटा टेक के IPO में आपको आफ्टर लिस्टिंग यहाँ पर क्या ट्रिक इस्तमाल करना है जिससे आप बनाये धेर सारे पैसे अब देखे यहाँ पर जो टाटा टेक का IPO यह 500 रुपे पे लाया गया था आप सबको पता होगा minimum lot जो था 30 share का 15,000 रुपे का अब आपने हाँ पर apply कर दिया होगा RIA category और NIA category में अब यह जो expected listed price है यह लगभग 880 रुपे के आसपास का है यहने कि 880-900 रुपे पे जाकर settle हो जाएगा और वहां से यह शुरुआत करेगा अपनी यहने कि जो listing गेन है आपको 70-80% का मिल जा सकते है यहने कि आपके 15,000 के 15,000 बनेंगे तो total हो गया 30,000 उसमें आप अपने 17-18,000 रुपे निकाल सकते है 20,000 रुपे निकाल सकते है बाकी पैसे को लगे रहने दीजिए क्योंकि Tata नाम brand का stock है बाकी आप अपने पैसे निकालिए अगला जो IPO आएगा उसमें लगाईए और उससे पैसे यहाँ पर बनाईए देखिए बहुत सारे लोग इसमें गलती कर देंगे इसे IR EDA समझके आपको बोलेंगे इसे hold कर लो Tata का brand जबर्दस पैसा बनेगा गलती मत करिएगा ये एक volatile stock है और ये government stock नहीं है जो आपको stability देगा तो यहाँ पे आपको stability नहीं मिले नीचे आ सकता है इसलिए इससे अच्छा है कि आगे के वीडियो में अभी subscribe करके रखो मैं एक dark horse बताऊंगा IR EDA जैसा जो आपको यहाँ पर stability देगा तो जिसका allotment हुआ है उसके लिए मैंने यहाँ पर बहुत ही यहाँ पर serious line का use किया है बाकि अपना research यहाँ पर कर लिज लिष्ट होगा यह मैं 880 डाल दिया calculator में और 15 के IPO पर 15 का earning है इसका तो जो लिष्टिंग होगा वो होगा 59 के PE पे तो 59 के PE पे करेंटली यह 32 के PE पे हो रहा है इसलिए मैं कहता हूँ कि जब भी आपको सस्ते PE पे यहाँ पर कोई stock मिलता है तो उससे आपको ले लेना तो एक बार देख लेते हैं 70 into 15 मैं कर देता हूँ 1050 रुपए इसका प्राइस होगा और आपको बेचना कहा पे है तो चलिए 80 के PE पे यानि कि यह जो सबसे महंगा शेयर है शायद KPIT का उसके आसपास अगर यह जाता है तो 80 into अगर मैं 15 करूँ तो 1200 रुपए आता है तो इस 900 से 900 इसका average price रहने वाला है और 900 से 1200 इसका maximum price यहाँ पर रहने वाला है अब दिक्कत क्या है कि after listing यह अपने maximum price पे जा रहा है यहनि कि बहुत महंगा हो जा रहा है share 60-65 के PE पे और मैं 50 के उपर के PE के share को लेना पसंद नहीं करता नहीं तो अडानी जैसी हालत यहाँ पर हो ज clear cut यहाँ पर बता रहा हूँ मेरा क्या personal opinion है तो देखे यह सबसे पहले long term stock नहीं है मेरे लिए क्यों नहीं है क्योंकि यह जो काम करता है modes create नहीं करता KPIT और L&T services यह काम यहाँ पर करते हैं बहुत ज्यादा पैसा जो है Tata Motors पर depend करता है इसका जो generate होता है अगर Tata Motor अच्छा perform नहीं करेगा तो यह भी perform नहीं करेगा दो तीन वीजन है जिसके वज़े से मुझे यह long term stock नहीं लगा और मैं अपने इसे portfolio में नहीं रखने वाला हूँ हाला कि इसका hype बहुत जादा बन रहा है stock market में लेकिन यह वैसा stock नहीं है जैसा इसका बाकी लोग मिलके hype बना रहे ह media houses और news में और बाकी influencer लोग मिलके लेकिन यह वैसा stock नहीं है fundamentally hype बन रहा है ग्रे मार्केट में अच्छा यहाँ पर brand के नाम से चल रहे है लेकिन long term stock नहीं है अब short term क्या करना है तो देखे जो वैसे आप इससे छोड़ सकते है after listing आप इससे छोड़ दो कोई दिक्कत नहीं ह छोड़ो इसको यहाँ पर आप अलगों के सड हट जाओ अगर आप बहुत जादा aggressive investor है आप बहुत जादा टाटा ब्रैंड से प्यार करते हैं बहुत जादा चाहते हैं तो जैसे ही जिस price पर यह list होता है मेरको लगता 880 के असपास list होगा वहाँ से आप इसे खरीच सकते है 10% के upside potential के लिए नीचे 5% का stop loss लगागे हाला कि मैं आपको ऐसा कुछ करने का suggestion नहीं करूंगा बहुत जादा aggressive है तो आप कर सकते नहीं तो market में बहुत अच्छी opportunity है IR EDA में आप अभी भी buy करके हैं वहाँ पर पैसा बना सकते हैं सरकारी कमपनियां मिनीरतन कमपनियां PSU है वहाँ पर selling pressure नहीं है लेकिन Tata Motor के साथ Tata Tech के IPO के साथ मैं नहीं कहूंगा यह काफी जादा volatile है interest rate काफी जादा high है support नहीं कर रहे हैं यह था मेरा opinion तो आपको यह ची जिसमें आपको पैसा लगाने है subscribe करके रख लो FMCG का stock है उसका भी IPO आने वाल है उसके बारे में मैं आपको वीडियो बना कर बताऊंगा कि उसमें आपको क्या करना है after listing strategy वहाँ पर आपको list होते साथ ही buy करने है जब list होगा उसके एक दिन पहले वीडियो आ जाएगा कोई पैसा नहीं लगाना होता है लेकिन पांच दिनों में कई बार आपको पचास लाग एक करोड तक लगाना पढ़ सकते हैं this is stock market and how it is work तो उमीद है आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आया होगा like करिए share करिए बाकी लोग के साथ ताकि hype में ना भहे अपने पैसे बचा कर रखे ताकि पैसे बचाए तो पैसे बनाए मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो के साथ में